आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में। इसके साथ ही एक ऐसे स्टॉक की बात करूंगा जिसके मार्केट कैप के तीन चार गुना तो ऑर्डर बुक ही बढ़ते दिखा है, और जब ऑर्डर बुक बढ़ता है तो स्टॉक के प्राइस क्या होते हैं उसका रिसेंट एग्जांपल आरवीएनएल है। यहां देखेंगे वेदांता 225 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। एसएनपी जैसे जो रेटिंग एजेंसियां हैं उन्होंने काफ़ी डाउनग्रेड करे हैं और कहा है कि जो डेट है वेदांता रिसोर्स के वो बड़े कंसर्न हैं और 2500 के एनसीडी को रेज कर लेने से मुझे नहीं लगता ये समस्या खत्म हो जाएगी। अगर ऐसा होता तो एक बड़ा रिवर्सल दिखता। और यही सभी न्यूज़ आपको इस समय ट्रेंड होते दिख रहा है। टेक्निकल ट्रेंड बिल्कुल वीक है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ वैल्यू बाइंग जोन दिख रही है। और इन वर्स देखें तो 200 तक के लेवल्स भी डाउन साइड में दिखेगा। अपर साइड या तो 246 के लेवल का ब्रेकआउट करने दे मोमेंटम के लिए, या 200 तक के लेवल्स का वेट करें जहां से एक अपॉर्चुनिटी ग्रैब किया जा सकता है। यहां देखेंगे जो स्टॉक है वो है एनसीसी, ये इंफ्रा के सेक्टर से बिलोंग करती है और इस समय कंपनी को देखेंगे तो 6301 करोड़ के joint venture order J Kumar infra को दिखा, जिसमें एनसीसी के 52% स्टेक है, तो लगभग 3200 करोड़ के आसपास का ऑर्डर देखेंगे तो ये डायरेक्टली जो है एनसीसी को लेकर के हुआ। इस समय जो ऑर्डर बुक है कंपनी के आसपास जो वो है 75,000 करोड़ के। मार्केट कैप कितना है 9400 करोड़ के, तो लगभग सेवन टाइम्स सेवन एट टाइम्स जो है मार्केट कैप के कंपैरेटिवली ऑर्डर बुक है और स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक ही स्टॉक को मल्टीबैगर बनाता है। इसके अलावे यहां देखेंगे तो टेक्निकल ट्रेंड भी स्टॉक ने पिछले वन ईयर सिक्स मंथ में आउट परफॉर्म करे हैं और यहां इजीली देखेंगे तो 140 से एक सेवेंटी हंड्रेड परसेंट तक के गेन अभी भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और ऐसे ही स्टॉक मल्टीबैगर होते हैं तो फोर फाइव हंड्रेड तक के लेवल्स भी लॉन्गर टाइम फ्रेम पे इजीली एक्सपेक्ट किया जा सकता है।